दोस्तों अजसा डिनाल ने शम्सुल इसलाम लेखक पत्रकार तनी प्रफैसर लेखक रेंग करमी जिननदा के हिंदू तो भी फाशीवाद उत्ते बड़ा तकड़ा काम है तो उननल गलबत करांगे खास करके आज जिस तरहांदा महौल पैदा किता जा रहे है ओ सो महौल नू अज साड़े नाल ने सुई स्वेर दे दोस्ता दे रोबरू कर रहे हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया तरह हिंदी में बात करेंगे हम जानते कि पंजाबी भी आप जानते थोड़ी थोड़ी लेकिन वो मतब है पिर पंजाबी क्योंकि पूरी तरह से मुझे नहीं आती है तो जहां-जहां मुझे बहुत कॉन्फिडेंस होगा पंजाबी बोल रहा हूं उथे मैं बोल दे आंगा इंशाला जो आज हम एक शावत बाद बार सुन रही हैं फाशिवाद हिंदू तभी फाशिवाद आ गया फाशिवाद ने ये कर दिया आप हमारे सुरोतों को बताए ये फाशिवाद है क्या चीजैए? अओ देखिए आप पहले हम घावे हिंदू को ले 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 हिंदूत की दर्शन अपने आप में फाशिवाद है याणी बत्कों किसी योरब के किसी फासिवाद के ने skills को समझने की ज существ क्या है? ते हिंदु इस जिनका बाप हिंदु है जो आरियन रेस जो कास्टरिसम विश्वास करते हैं यानि जो casteism है वो hindu dharam, और वो जो है वो synonymous है, ठीक है, और वो racism में विश्वास करते हैं, ठीक है? वो यह कहते हैं कि परजातंतर चली नहीं सकता है, एक व्यक्ति, एक जंडा, और एक कानून होना चाहिए, और एक नेता के नेतृत में होना चाहिए, तो वो तो अपने आप में फासिवाद है, और इसी को हम ब्रह्मनबाद कहते हैं, तो लेकिन जो समस्य आ रहे है, वो यह आ वो एक संसदिय तरीके से यहाँ पर आ गया है, संसदिय तरीके से यहाँ पर आ गया है, और लोग जिनोंने यह शपत ली है, कि हम भारत के स्वमिधान को, Democrisen, Secular स्वमिधान को बनाएंगे, उसकी हिवाज़ँढ करेंगे, वो यह कह रहे हैं हम हिंदू रास्ट्रवादी ह हमारा हिंदुतोव में विश्वास है और अब हम इस सब को बदल देंगे यानि इसका मतलब यह हुआ कि आप भारत का जो सेकुलर और ड्रेमोग्रिट का उसको बदल कर हिंदुतवादी शासन ले आएंगे और हिंदुतवादी शासन का मतलब होगा कि यह देश सिर्फ हिंदु भी क्या एंटीनेशनल हो जाएंगे यह सारी बहस है तो अपने आप में हिंदुतवाद जो दर्शन है वो फासी बादी दर्शन है यह वो दर्शन है जिसमें सवतनतता संगराम में अंग्रेजों की दलाली की अंग्रेजों भारत के सवतनतता संगराम से घदारी की तो ये एंटी-नेशनल है, ये परजातंतर में विश्वास नहीं करता है, ये जाती बाद में विश्वास करता है, रेसिजम में विश्वास करता है, फैस्टिजम है. आपने भी बात की कि जो संग का करेक्टर है वो अजादी मूवमेंट अजादी तहरीक में इनका कोई ऐसा कोई योगदान नहीं है लेकिन अब हम देख रहे हैं इनके जो चौदां के बाद लगा तर देखा इन्होंने अजादी मूवमेंट में भी अपना दिखाना शुरू क इनको बत्रों क्याद करना शुरू कर दिया है नोने इसका क्या कारण लगा ऐसा है वो तो देखिए जो भगवान राम के नहीं हुए जो गईया के नहीं हुए अभी जिस पर हम बात करेंगे वो क्या क्या तथे आरेसेस जो है ना दुनिया का सबसे बड़ा गुरू कुल है जूट सिखाने में और कितने मूँ एक देश के लीडिंग अख़ार ने ये एडिटोरिया लिखा कि डबल स्पीक इस अंडर स्टेटमें इन केस ऑफ आरेसेस यानि डबल स्पीक जो दोगला पंजोया है वो इनके लिए तो बहुत छोटा सा सा स्टेटमेंट है आप देखि जैसे बंदे ने अभी लेख लिखा कि हमने तो ऐसा किया था और मध्यापरदेश सेंटर प्रविंस की सरकार में ऐसा आरेसेस के बारे में ऐसा सोचा गया था और 1942 का जो अंदोलन था उसमें कॉंग्रेस के अंदोलन में कुछ आरेसेस वाले भी मारे गए थे है ना अचा अब भाही कोई जूट का भी इंता होता है जो राक्षास होता है वो भी दो घर छोड़ देता है इनको तो उसकी परवा नहीं है सन 1942 का अंदोलन का विरोध कर रहे हैं सन 1942 के अंदोलन में जब कॉंग्रेस पर प्रती बंद है मुस्लिम लीग और हिंदू मासवा मिलकर सरकारे चला रहे हैं और कोई यह बोलेगी आरेसेस तो नहीं थी लेकिन आरेसेस का पॉलिडिकल विंग था सावरकर का जो संगठन था और सावरकर उनके आइकन थे सावरकर करके कहने पर ही सन 1925 में आरेसेस बनी जो हेड़ गौार उसके फाउंडर खुद कहते हैं कि हमने उनका हिंदू तवा पड़ा और उसके बाद हमने बनाया और उनके साथ मिलकर रोज बैठक होती थी पस अंग्रेस सरकार उनको जेल में यानि आप उसका विरोध कर रहे हैं आप यह सब कर रहे हैं और आपके आदमी कॉंग्रेस के उसमें शामील हो गए है यह तो बड़ी हंसी की बात है वह यह बता दो ना वह कौन से आदमी थे और बता दो ना किस जगह हुआ था वह मैं हमेशा उनको एक चैलेंज करता हूं जगे खिर उसके बाद दो साल के बाद अरेहे सो निचिया है ना किछर उसके एक नीच के बाद बाकी सभागे कसी कही थो इन को इनको एक यह के हम इन्होंक peculiar वे इस्टेमें चुक्रा उल्च मेंछा हो गाया हो कही, बंदे मातरम शब्द इस्तमाल किया हो, वो हमें बता दें, हमें बता दें, जो लोग सफर किये, जो लोग गये, उनका सारा ब्योरा नेशनल आर्काइज में है, लोगों ने लिखा है, कम्यूस पार्टी जो विरोध कर रही थी, कुईट इंडिया मुमेंट का, उसके बहुजूद सेंख़ो कम्यूस टोंने हिस्सेदारी लिए और जावन गवाई हैं, उसमें तरंगा उठा कर चलते थे, आरेसस का कौन सा आदमी है, जो तरंगा उठाते हुए शहीद हुआ, पत तो खिलाफत मुमेंट में, इन्हों थो फिलाफत मुमेंट के कि पक्ष मेंबडा गरम भाशन करने के लिए इमको गिरफतार किया गया। आरे से इसमें से बोलती है ना हम तो खिलाफत मुमेंट, हमारा गांदी से विरोत क्या था कि वो हिंदु मुसल्मान को मिलाना चाहते थे और खिलाफत मुमेंट की बात करते थे ये बंदा पकड़ा गया बहुत गरम भाशन करने के लिए ठीक है ये पकड़ा गया, कॉंग्रे डिफेंस लॉयर रख लिया, लेकिन अंग्रेज जजीज ने क्या तैकिया वा था कि अगर आपने हिस्सा लिया है तो आप जाएंगे ही जाएंगे, अनलेस आप माफी मांगेंगे, जो अटलवहरी वाजपाई ने मांगी थी, तो खेर उनको जेल बेदिया गया, कैद आपकी तबिया खराब होती है और सेहत बनती है जाती है, हम जाते है हमारे हजारो शही टीवी हो गई, मर गए, उसके अंदर बुरे हालत हो गए, अत्रियां उनको पेचिश होई, उनको टीवी हो गई अत्रियों की, इस बंदे का 25 पॉंड वजन बढ़ गया, 25 यानी 12-13 कि के करीब है बजन बढ़ गया, क्यों बढ़ गया, ये भी RSS की उनकी जीवनी है, डॉक्टर हेटगवार की उससे पता लगता है, कि वहाँ जो एक बहुत क्रिबनल जेलर था है, सरजाथर, मतलब वो करांतिकारियों को इतना कश देता था, कि रोंग के खड़े होने वारे के मिला होगा, है ना, तो इस वज़ा से उनका 25 पॉंट, 25 पॉंट, not 2 पॉंट, not 4 पॉंट, not 5 पॉंट, 25 पॉंट वजन एक साल में, हार्ड लेबर, समग्या है, आचा, दूसरी बार ये साहब जेल गया है, सरजने सोतीस में, नमक सत्यागरह में, ये मैं सारे उनकी, उनकी अफिशल पॉल्विकेशन से बता रहा हूँ, क्यों गये, नमक सत्यागरह में, हेडगवार साब ने आदेज दिया, कोई RSS वाला नहीं जाएगा, हम ये, हम ये उन्होंने का, ये शैलो नेशनलिज्म, शैलो नेशनलिज्म शब्द इस्तमाल किया उन्होंने, शैलो का मत हो कि कॉंगरेस के लीडर तूट नहीं रहें, आरेसेस में नहीं आ रहें, है ना, तो मैं जब कुछ सान उनके साथ रहूंगा, जेल में, तो उनमें से कुछ को तोड़ लूँगा, सीधा, सीधा लिखाया इसके, इनके बाइगराफी में, और जब वहा गये तो उन्होंने एक कुछ को आरेसेस के लिए तोड़ लेंगे, ठीक है, आरेसेस के तोड़ लेंगे, और यही वज़ा थी कि जब इस तरह की अटेम्ट किये जा रहे थे, तो सन 1931-32 में कॉंग्रेस ने तय किया किया कि कोई भी आदमी जो कॉंग्रेस का सदसे है, वो आरेसेस और मुस्लिम ली किये गया हो, आपने कोई कोई मेमोरेंडम दिया हो, आपने जलिया वाला बाग के बारे में कोई मेमोरेंडम दिया हो, आपने उसकी बरसी मनाई हो, आपने तरंगे जंडे के लिए किया हो, आपने बंदे मातरम के लिए किया हो, आपका कोई आदमी जेल गया हो, हमें एक आ जो एंगरेजी का लिट्रेचर है, उसको कंपूटर बढ़ आला है, समकालिक, जो कंटेम्परेडी लिट्रेचर है, और फिर मैंने उसमें स्कैन किया है, जलियावाला बाग, डज दिस टर्म अपियर देया, बंदे मातरम, डज दिस अपियर देया, भगा सिंग, डज दिस मैं तो यह कह रहा हूं कि आपने गव हत्या पर पाबंदी लगाओ, यह मैमोरेंडम भी अंग्रेजी सर्कार को दिया हो तो मुझे बताईए, पताईए ना, इसी तरह जो अपने जो यह जो यह जो यह जो यह जो चेड़ खानी कर रहे इस पर आपका काफी रिसर्च है, सर्दार पटेल ने एक चिठी में नेहरू जी को लिखा कि यह सही है कि आरेसेस का इसमें हात है या नहीं, शुरू आती दौर में, यानि गांजी जी के हत्या के फोरण बाद, सर्दार पटेल के सितंबर तक, यानि जनवरी से लेके सितंबर 48 तक बहुत इंपोर्टन चिठ जो बहुत सीक्रेट तरीके से चलता है उसका कौन मेंबर है या नहीं, यह पता करना मुश्किल होता है, यह पता करना मुश्किल होता है, यह पता करना मुश्किल होता है, जैसे मैं आरेसेस की राजनीती और आरेसेसे जुड़े हुए लोगों ने कतल किया है गांदी जी का बही लिस्ट है चलो वो district magistrate ने नहीं पास किया है भारत के प्रेजिडंट ने पास नहीं किया है आपके सरसंग चाला ने पास किया है कि भाई यह हमने थानों को दे दी है list हमारी authenticated अगर इसके लावा कोई मुसल्मानों को मारते वे कतल करते वे या दंगर करते मिलेगा तो यह हमारा आदमी नहीं है तो ऐसी कोई list बता दो हमें ऐसी list देश के सामने रख दो यह RSS के मेंबरिये हैं हम कैसे जानते हैं कि फला आदमी RSS का है या नहीं है यह तो उनकी जिम्मेदारी बनती है ना जब आपको इन कन्मी निर्टो कर दे अभी इनका एक वो है वही उनका जो अपने आपको वेचारक कहता है अभी लिग दिया है कि गांदी जी की हत्या तो वो गरम दिमाग वाले हिंदू मासा बने की थी जो सावर कर के चेले थे सावर कर की मूर्ति लगवार है वो सावर कर की बेवकूफ आदमी मतबहें इंताहा दर्जे का बेवकूफ आदमी जिसको कुछ नहीं आता है यानि सावरकर जो काला पानी जेल का जो नाम रखा गया वो क्या कॉंग्रेसियों ने रखा है कॉंग्रेसिय शामिल रहे लेकिन आप ने रखा है और काला पानी जेल पूरा काला पानी जेल जो है वो सावरकर से जोड़ दिया गया है और इकलौता आदमी जिसने चार माफी नामा लिकर जो बाहर आया जिसका पचास साल की सजा दस साल की कर दी गई यार भाई मेरे किरिमनल है ये और सिर्फ उसी का जाके दिखाते हैं सेल दिखाते हैं उसी का के दिखिए वो यहां पर थे वहां पर सौ से ज्यादा करांती कारी फांसी लगा दिये गए उन्होंने पागल हो गए उन्होंने माफी नहीं मांगी उन्होंने नियम तोड़े उन्होंने खाना नहीं खाया कितने लोग हैं मैं नाम गिनुआ दूँगा मेरी किताब सावर कर देख लीजे, सारे के सारे कितने लोग हैं, उसमें कितने कम्मिनिस्ट हैं, उसमें कितने इमानदार हिंदू हैं, ये बंदा माफी नामा लिखेगा और कहेगा बिगड़ा हुआ बच्चा, बिगड़ा हुआ बच्चा अपने माबाप अंग्रेजों के प जो से राइनिती में, जो सिंबल होते हैं, उनकी अपनी इंपॉड़न्स होती है, हम देख रहे हैं कि जैसे मेरा सवाल अभी वह अधूरा ही था, आपने ये तो बता दिया कि यहां इनके तक से गल्त है, ये जूठे हैं, जैसे आप तरंगा को हाई जैक करने की कोशिश कर रह देखेंः, जो मिय कोशिश, आपने कोई काम नहीं किया, आपने कोई नहीं पर सिर्णे में नहीं के आपने को भड़ी की, आपने 42 कंदर मुस्लिम लीग के साथ सरकारे चलाइं सिंदी के अंदर, बंगाल के अंदर, नॉर्थ वेस्टर फिरेंटे के अंदर और बंगाल के अंदर तो हिंदु तोगा का आइकन स्यामा परसाद मुकर जी वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर था समझा रहा है आपने नेता जी के खिलाफ अंग्रेजी सेना में हिंदु भर्ती कैम चलाएं वाइसराय की डिफेंस कमेटी में शामिल हुए जिसमें मुस्लिम लीग तक शामिल नहीं हुए मुस्लिम लीग मना कर दिया कि हम इस काम में आपके साथ नहीं हैं पूरी तरह साथ थी मुस्लिम लीग हिंदु महसाबा के साथ अपके साथ लेकिन उसने काह रहा इस काम में हम नहीं जाना था हम मुस्लिम भर्ती नहीं कराएंगे सेना में इनोंका कोई आदमी नहीं है इनकी उमीद के विपरीत देश आजाद हो गया इनको तो पूरी यह सारे दस्तावेस क्यों लिखे में हुए उनको इथा अंग्रेजों का राज कभी जाए गई नहीं देश आजाद हो गया ठीक है जा देश आजाद इसलिए नहीं हो गया सिर्फ गांधी जी के लिए आजाद नहीं हो गया आप उस जमाने की चिथियां पढ कर दिया, डेट भी एडवांस कर दी तो गांधी जी कभी रोलता है यह सच है कि गांधी जी ने बड़े पैमाने पर मास पॉलिटिक शुरू कराई यह किया वो किया तो उसमें कोई ऐसा नहीं है कि हम उनको यह कह रहे हैं लेकिन भगास सिंग, अश्वाक अल्ला, राम ले आएंगे, अब गांधी इनका आइकन है, सर्दार पडेल इनका आइकन है, सर्दार पडेल जो सबसे पहला आद्मी जो पाबंदी लगाता है वो इनका आइकन है, लाल भादु शास्तिरी इनका आइकन है, जो सारे कॉंग्रेसी हैं, वो इनके घर से नहीं है, और नहरू पर दुष्मनित ने पर टाइमाँ सर्दार समय समस्टीक जिमनाँ व करीं वे दूश्वन है और कितनी भरांतियां पेदा करते हैं अग्रूилоों यह न, ना यह रीप खुश्टा हैmos, जैसे तो इंगलाइन गैसे की रहाणी लिखा गया था सरदार पटेल और नहरू, अगर सरदार पटेल और नहरू में, विचारों के तो डिफरेंस होता है, हम आप आप से बैट के चायद की दुगान पर बात कर रहे थे, कितनी बहस हो रहे थी, हो रहे थी नहीं हो रहे थी, लेकिन सरदार पटेल से अगर नहरू छुटकारा पाना जाते है सर्दार पड़ पोटो पा शकते न तीस जनवरी को अधिया होगी गांदी जी की और इससे पहले तीन-चार एटेंट हो चुके थे नहरु चुटारा पाना चाहते सर्दार पड़ेल से पा सकते थे नहिद पा सकते थे नहरू ये भी करा सकते थे कि सर्दार पड़ेल को जलवा देते उनका घर जलवा देते कि तुमने गांदी की अतिया कराई किया नहरू ने वो नहरू के लिए सबसे अच्छा समय कौन था सर्दार पड़े से कौन सा था सदार पड़े से चुटकारा बाने के लिए गांधी जी कहती आगा और सब लोगों ने कहा कि सदार पड़ेल का मंतरा आले जिमेदार है जी क्लिणख़ नदे ने हैं यह बड़े दिल की बात थी नेहरू की नेहरू तो चुटकारा पाना चाहता तो पाले ता लेकिन नेहरू जानते थे材 घ्या कॉंग्रेस बहुत सरे ऐसे हैं तो मैं किसकी से छुटकारा पाऊंगा नेहरू की पांच हजार और कमझोरिया हो सकती है नहरु जी ने असली समाजवास से घद्दारी की, नहरु जी ने जो बॉम्बे प्लान था पुंजी पत्यों का उसको लागू कर दिया, और हिंदुस्तान की आजादी को एक सच मुच में जूटी आजादी में बदल दिया, यह सच है, लेकिन नहरु हिंदुस्तान का चरित्र आज कल बंदे मातरम का बहुत रॉला पड़ा है, बंदे मातरम कहना होगा देश में रहना है, तो यहां तक के जो जूपी के मुख्मंतरी ने तो मदरसों में भी कर दिया, तो महाराश्यों में भी हो गया, हमारा सवाल जी है कि जो प्रोग्रेसिव फोर्सें है, पहले तो बंदे मातरम एक गीत है जो बंकीम चदर चैटर जी ने जो हिंदुस्तान में पहले हिंदुस्तानी थे जिनको डिप्टी कलेक्टर लगाय गया था 1888 में जब 1887 के लडाई जा रही है, 1887 के लडाई जाके 1862 में खतम होती है, कुछ लोग सोते है 1887 में खतम होती है, 1862 में नेपाल के बॉर्डर पर और माल्वा रीजन के अंदर, माल्वा मध्यापरदेश का, वो पूरा वहां चलती है, ठीक है, तो ये अंग्रेजों के दलाल थे, और इनको ग्रेश मांग दिये गए थे बीए में, अंग्रेश सरकार के दुवारा, सिंडिकेट ऑफ कलकता यूनस ये एक नौवल लिखा आनंदमथ, आनंदमथ जो नौवल है, वो आनंदमथ नौवल लिखा एक मीर जाफर के राज के खिलाफ, मीर जाफर के राज के खिलाफ, एक संतान विद्रो हुआ था, एक साध्वों का विद्रो हुआ था, वो सच है, वो सची गड़ना है, लेकिन जब उन्होंने नावल लिखा तो मिर जाफर का राज कपका जा चुका था अंग्रीजो का राज आ चुका था वो गड़ा मुर्दा उन्होंने उखाड़ा और गड़ा मुर्दा क्या उखाड़ा कि वो उन्होंने लिखा कि ये भारतमा और दुर्गा और उसी में उन्होंने उन्होंने गीत लिखा था बंदे माताम 1875 में 1882 में उन्हों इने नावल लिखा और 1875 का गीत उसमें ले आए वो गीत में दो अंतरे संस्किर्ट में है चार अंतरे बंगाली में है जब ये गीत लिखा ना इनोंने तो उस पर बहुत आलोचना होई कर लिए क्या गीत के यार यह क्या गीत है। आधा मुर्गि आधा बटेड कि संस्क इसमें है उसमें है यह है उसमें urine is communicative और यह तक कहा गया जो बहुत मशूर जातरा हूँ जो थे एक कल्चर के क्रिटीक थे कि यह तो जात्रा जैसा गीत हैं, जात्रा जो लोक नाटक था महां का, तो खैर यह होगा लेकिन इन्हों ने अपने टेगोर ने, रबिद लनाद टेगोर ने उसकी एक धून बनाई, उसकी एक धून बनाई और एक क्लासिकल उसमें वो गाना शुरू किया गया, लेकिन इस ग गीत यह कहता है कि यह नदियां बह रही हैं, पहाड फूलों से फलों से लदे हुए हैं, परिंदे चह चाह रहे हैं, और ऐसा देश जिसमें इतनी खुशाली है, इतना यह है, फसले लहल आ रही हैं, दो अंत्रे, और उसके बाद चार अंत्रे के दुरूगा, मा, जो है, व हाथ करोड जनता हिंदुस्तान की, वो जो जो तराना है वो देश के लिए ही निए वो बंगाल के लिए, अरोबिंदो ने इसका अनुवात किया, इसका नाम रखा नेशनल एंथम बंगॉल, सब्या, अब राजिस्तान वाले को किसी को एगी सुनवा हो, फसले लहल आ रही ह पेड़ों पर फुल पागली हो जाएगा ना वो लद्दाख में जाके यह सुनाओ तो पागली हो जाएगा कि यह कौन सी दुनिया की बात कर रहे हूं, तो गीत का यह इतिहास है कैसे रचा गया, हुआ क्या कि बंगाल का हो गया बटवारा, और बंगाल का बटवारा मुस् पागली हो जाएगा बटवारा मुसलमान थे, तो उन्हों ने इस फाइद इसको बटवारा करने के लिए नाम तो लिए आम मुसलमानों का लेकिन वो पॉलिटिक्स थी धाका के मुसलमान राजा की पॉलिटिक्स चल लई थी, कर दिया, उसके खिलाफ हिंदू राइट जो जो हिंदू संगठते वो तो विरोध में आई, क्योंकि वो सारा का सारा सब निकल जाता अपने हाथ से, जो बंगाल था और वेस्ट बंगाल ये सब जो था, लेकिन उसके खिलाफ बंगाल के हिंदू मुसलमानों ने मिलकर एक संग किया, और इस गाने का जो शीर्चक है, व चर्चा का विशह बनता है, 1906 में, 12 साल में, जो परांतिये कॉंग्रेस कमेटी है, उसका परांतिये सम्मिलन होता है, म. रसूल, जो बाद में CPM के नेता बने, CPM के किसान नेता बने, उनके नेतृत में होता है, और उन्होंने उस पर भयानक दमन हुआ, तो सारे देश में दमन के खिलाव एक हो गया, और लोग गागा कर बाहर शड़क पर निकलने लगे, बंदे मात्रम, कॉंग्रेस ही, एक RSS का नहीं, एक हिंदु महासभा का नहीं, क्योंकि वो तो अंग्रेजों को परिशान करना ही नहीं चाते थे, रसे तो खेर बनी नहीं थी, लेकिन वो ज सारे देश के अंदर हो गया, और ये गाउं गाउं पहुची गया, हिंदुस्तान के, और बाकी गीत की कि इसमें क्या दुर्गा की बात हो रही है, क्या नहीं हो रही है, वो स्वाल ने था, लेकिन इसी बीच में आप देखते हैं, कि अगले 20 साल के अंदर हिंदु को बाकाइदा बनाया गया, उनको बढ़ाया गया, और किया गया, जैसे बहुत सारे लोग ये सोचते हैं, कि टूनेशन थेरी मुसल्मानों ने दी, मुसलिम लीग ने दी, जूट है, 706 में आरे समाज ने दे इसको, भाही परमनन ने दे दी, कि सारे मुसल्मानों को आफग ये मुसलिम बहुल परांजया, उनको पाकिस्तान और इस में भी बना दीजे, असल में मेरा ये कहना है, कि मुसलिम लीग ने लाजपत राय की ही बात को माना, ट्रीब्यून के अंदर उनने दो लेख लिखे, अठारा सोनी नानुए या किस के अंदर, तो ये पूरा है और जो इंदू संपर्ड़ागता और मुसलिम संपर्ड़ का बढ़ी, जो गांदीजी की मास् मोबिलाइजेशन के खडी थी, घान्दीजी करे दे सब एक हैं सब एक हैं, यह कह रहे है नहीं हम तो हिंदू हैं मुसलमानें, है जो है मुसलिमानों तो हिंदूों को जारिस्बी एक जो मुसलिमान सामपर्दायता की बड़ी इंपोर्टेंट एक टाय रिने वह दूकर चेजर उर मोदी कहता है मैं हिंदू रस्ट्रबादी मुसलमानि मुसलमानि रास्ट्रबादी और शीक है फ्रॉट यादि बोलेगा मैं प्रस्टरवादी हूं सिक्तो बोले आज़ा इस बीच में क्योंकि ये जोर दे रहा थे कि भारतिय रास्टरवाद जो है वो हिंदु रास्टरवाद है तो इसका पूरा गाना गाते थे मुसलिम लिग उसका विरोध करती थी, मुसलिम लिग कहती थी कि यह तो सही नी है और कॉंग्रेस के लिए बड़ी परिशानी हो जाती, दंगे होने लगे तो कॉंग्रेस ने कमेटी बनाई, हाई लेवल कमेटी, कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी थी वो कमेटी थी बंदे मातरम पर, कि इसका क्या किया जाए, पनित नहरू उसके अधियक्स थे, गांदी जी उसमें थे, मौलाना अभू कलाम उसमें थे, और सुबाद चंदर बोस थे उसमें, और इन्होंने ये तै किया, कि इस गीत को लेके बहुत दंगा हो रहा है, बहुत द अध्दती है, उससे समध्दी तब होनी होगा, अचा, दूसरा जो जूट पहलाया जाता है, कि सिरु मुसल्मान इसका विरोध कर रहे थे, ये जूट है, बुदिष विरोध कर रहे थे, सिख विरोध कर रहे थे, जैन विरोध कर रहे थे, इसका, कि ये सहीनी है, और दूस ये किस नावल का हिस्सा है ये नावल भारतिय राष्टरबाद से कोई लेना देना ही नहीं है इसका ये देश जीज दिन जानेगा ना कि ये रास्तर विरोधी नावल है इस देश में मोधी साहब अगर कंपल सरी कर दें इस नावल को पढ़ना हिंदुत्वा खतम हो जाएगा ये नावल अंग्रेज्यों की तारीफ में लिखा गया है ये मुसल्मानों के खिलाब भैनक हिंसा उनको जलाना उनकी दाड़ी में आग लगाना उनको मार पीट कर उनको हिंदू करना बोल हरी बोल हरी करवाना उनकी बस्तियों को आग लगाना जो हम गुजरात में देखा जो आमने बाबली मस्जिद के गिरने पर देगा, यह सारा वही से आता है, यह नावल खतम होता है किस पर जरा आप पागल हो जाएंगे? यह नावल देखिये होता क्या है, जो सनातन सेना है, वो मुसल्मानों को डिफीट दे देती है, उनको हिंदु करती है, उनको यह कहलवाती है कि कुरान शरीफ नाकाम हो गया, यह सब हो गया वो सब हो गया है, और इतना अंग्रेजों की तारीफ करती है, और मुसल्मान के साथ मजाक उलाती है अंग्रेज की ये खासियत है कि अपनी जान जोखी में पढ़ने पर भागेगा नहीं पसीने से तर्बतर मुसल्मान तो भाग जाएगा शर्बत ढूनेगा अंग्रेजों के बाद दरड़ता है वो जो कुछ शुरू करते हैं उसे खतम करते हैं जबकि मुसल्मान बेवगूफ हैं उनमें साहस का सवाल सबसे आखिर में आता है तोप का एक अदध गोला देकर मुसल्मान अपने पूरे समुधाय के साथ भाग जाता है जबकि एक अंग्रेज तोप के गोलो की बरसाद देकर भी डिगेगा नहीं अब बताइए ये कह रहा है कि हिंदुस्तान की तारीफ हैं ये अंग्रेजों की तारीफ हैं और वो मुसल्मान जिनोंने 18-17 के अंदर अंग्रेजोंने उनको जिम्मेदार माना दिल्ली में कतले आम किया गया मुसल्मानों का और 18-19 से पहले किसी मुसल्मान को दिल्ली में नहीं आने दिया हम मेंसे कितना लोग जानते हैं कि मुसल्मानों को सिर्फ दिल्ली में 18-19 में आने दिया उनके बारे में ये बात बोल ला है, लेकिन ये नावल जहां खतम होता है, मैं कहरा हूँ कि इस से ज़्यादा शर्मना कोई वक्त बे नहीं हो सकता है, जीत गए हैं, संतान जीत गए हैं, और संतान इमानदारी से वो इसलिए लड़े कि पहला हमारी मंजिली है कि मुसल्मानों करिण जीत गए, फिर हिसाईयों को वहराइएंगे, तो जीत गए, तो भोगोत जीत गए, बहुत नुक्साने रचाने, क्या करूण और दर्बभरी दास्ताने हैं, मतलब मैं इस लिए लगोष को पढ़ते मेरे को रोना आ जाता है, क्योंकि मैं अपने कॉम्रेट्स को शहि तो यह। बैटके बात कर जेमें, मुसल्मान रास्तो खत्म हो गया ने हुटब हम्ने इसाइयों क्राज करना है तब हिए jeobuんな忍 के बाति कर रहे हैं। जब भावनन सब्सक्राइभ ने इनके लिडर हमें बात कर रहे हैं। तो एक अवतरीत होते हैं उपर से उनको नाम दिया गया है डॉक्टर या फिजिशिशन, डॉक्साव आते हैं और उनसे बहस होती है कि ये फिजिशिशन आके भावनना लारूं को कहते है चलो आब हमालया चलते हैं, वो कहते हैं क्यों हमालया को जाएंगे, हमने तो अभी आजाद कराने हैं, माँ आजाद कहा हुई है, वो जो भाशन करता है वो सुन लीजे, फिजिशिशन जो भगवान की तरफ से आया है, अंग्रेज जब तक शासक न बने तब तक सनातन मूल्यों की बहली की कोई संभावना नहीं है, हिंदू अग्रेज राज में सुकी बैब बिना किसी परेशानी के अपने मूल्यों पर अमल कर पाएंगे, इसलिए हे बुद्धिमान यानि हे भावनन, अंग्रेजों के खिलाब यूद करने से तुम अभी दूर रहो और मेरा अनुकरन करो, मेरे साथ हिमालिया चलो, तुम्हारा उदेश सफर लाहा है, तुम कोई दुश्मन नहीं है, अंग्रेज अब हमारे सहयोगी राजा है, इसके इलावा किसी के पास भी ऐसी सत्ता नहीं है, जो अंतिम तौर पर अंग्रेजों के खिलाब यूद को जीश सके, इस पर नाटक, इस पर नावल एंड होता है, और यह जो सबसे अथेंटिक माना जा सकते हैं, हमने संतान विदरोजो किया था, अंग्रेजों के राज इस्थाफित करने के लिए किया था, लिए यूद के रिज्ट यूद के लिए था, अगर आपने हिंदुतवा से लड़न है, मैं कहता हूं हमने दीमान करनी चाहिए, कि आनन मठ को कमपलर सरी प्रफित पर कर दिया जाये, सारी भाषाओं में, इनके जूते पढ़ेंगे, मुँपर कालक होती जाएगी. जो ये आनन्द मठ के वीचला जे जो बंदे मात्रम है, ये जो राश्टी गीत बना, इसका कारण वो कमेटी था या? नहीं, असल में क्या हुआ है? देखिए, ये कॉंग्रेज जो हिंदुत्वा के सामने घुटने टेकती है, दुनिया में एक मात्र देश है या शायद एकाद देश और या कैनेडा वगरा मुझे पता नहीं, शायद है, जिसमें रास्टरगान के साथ एक रास्टरगीत भी है. भारत का जो साजी रास्टरबाद है, भारत का जो एक secular democratic को है, वो तो गांधी जी के हत्या करने के बाद भी हिंदु रास्टर नहीं बनवा पाए. लेकिन उनको बड़ाबर दबाओ बना रहा कि वो साजी रास्टरबाद के सामने एक हिंदु रास्टरबाद का भी रखे त हिंदुत वादी सौंग अगेंस्ट अ सेकुलर नेशनल एंथम और कॉंग्रेस ने बहुत सही किया कि सिर्फ दो अंतरों को किया लेकिन उसने जो बाद में कॉंग्रेस की लीडर्शिप में भी थे मतला राजना परशाद वगारा और ये दूसरे लोग जो थे इसको राश्टियगीत बनवा दिया हाला कि राश्टियगीत का मतला दो ही अंतरा है पर उसके साथ तो बुनियादी सवाल कि ये नावल जो है ये अंग्रेजों की इस्तितु में लिखा गया है इसका कोई गीत कैस हो सकता है जैसे जो अभी बात कर रहे हैं कि इसको herself by ग्र mesma लिकिशुल्ख जितने पर इसे बाइन से उनके झिखे और एक फिल्वादी तुम्बर रखना ये हिंदूत वादी करते रहे और का कॉंगरेस उसमें शिकार होती रही अब जैसे भगवा जंडे का सवाल है तिरंगा जंडा आजादी से पहले आरेसस ने हमेशा वहिलना की हिंदू महासभा तो इतनी गाली किलोज करता था तिरंगे के और आरेसस वाले के मैं आपको बतानी सकता हूं दिसंबर 1929 में कॉंगरेस ने कराची अधिवेशन में तया किया कि 26 जनवरी 1930 से हम तरंगा जंडा लहराएंगे आज़ादी दिवस अना हैंगे, आरेससे ने आदेज दिया के हम भगवा जंडा लहराएंगे, हम तरंगा जंडा नहीं लहराएंगे उसके बाद गुलवलकर के दस बयाने इतने शर्बनाग बयाने कि हम इसको मानते ही नहीं है, हमारा भगवा जंडा है, और इतिहास में हिंदू जड़ना भगवा कभी था ही नहीं, वो आप जाके constant assembly की debates देख लिए, महा भारत में कोई भगवा जंडा हिंदू नहीं है, ये ए इनोंने उस जंडे को अपनाया, और रसे से पहले गदरी बाबो का भी था है, लेकिन वो यह नहीं कह रहा है कि गदरी बाबो का जंडा लिया है, वो यह बोले कि गदरी बाबो का जंडा लिया है, इसमें आता है, गदरी बाबी भी तो मेरा रंग दे बसंती चोला, पर उस मुझे जहां तक पूरी डिबेट है कि वो सफैद होता था और लाला गोबंदास जो बड़े हिंदी वादी और बड़े मतद कम्यूनल से भी आदमी थे उन्होंने भी कहा कि यह कभी नहीं रहा कभी भी नहीं रहा तो यह हो गया उसके बाद आप आजाजी की पूर संधिया प 14 अगस 1947 को अरगनाइजर ने लिखा दोस्पीपूल हुए कम तो पावर बाइड की को फेड ने गीव इंदी हैंस अफ हिंदू ट्राय कलर हिंदू हिंदू अर रिस्पेक्ट और एक्सेप्ट इंदू अच्प्ट अच्प्ट इंदू अच्प्ट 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 लोग किसमत के दाओं से सत्ता में आ पहुंचे हैं वो हिंदू के हाथ में तिरंगे को थमादे लेकिन हिंदू इसको कभी समान और इजजत नहीं करेंगे तीन रंग एक जंडे में अपने आप में मनूस हैं और ये सारे देश की और हिंदू की मनों विज्ञान पर बुरा दालेगा ये तिरंगा जंडा क्यों कर रहे हैं बड़ा माज़ा बड़े मजिकी बागरी हिंदू के लिए तिरंगा जंडा चाहिए मुसल्मानों के लिए और मुसल्मानों के लिए और कम्यूनिस्टों के लिए तिरंगा चाहिए हम अब आते हैं एक काउंटर कुरंट में आपका आर्टिकल था सार शाथ पिछले साली एक कोई हिंदु तवी संगठन को जो लेट लगता है उसका थोड़ा संगशेप में पताएं ऐसा है एक संगठन है हिंदु जन जाकरती समिती जिसका एक संगठन अभी कल बुर्गी जी और जो शहीद हुए हैं पंसारे और गोविन पंसारे और दबॉलकर उनकी हत्या में वो सीधा उनका हाथ माना जाता है ये तो नाई ये कह रही है वो छुड़वार दोड़ा देगी वो अलग बात है ये बड़ा बड़ा डेंजरस संगठन है और ये कह रहा है कि हमने टेरि वक्त आने पर करना ये इसीद उसके डॉक्मेंट में लिखा हुए ये आरसेस के कितना करीब उसका अंदाजा आप कर सकते हैं कि जब यहां पर गोवा के अंदर बीजेप की वर्किंग कमेटी की मीटिंग होई ये और गनाजिजिंग कमेटी मीटिंग होई जिसमें मोधी ज इनों ने हिंदु जन जागरेती समिति ने अपना समेलन लगा भारत को हिंदु रास्त्र बनाने का समेलन भारत को हिंदु रास्त्र में बदलने का समेलन मोदी जी को जाना था उसको इनग्रेट करने लेकिन मोदी जी को वो ज्यादा जिम्मेदारी वहाँ पर होने लगी थी उनको कॉंगेस वो बीजेबी वर्किंग कमेंडी में तो वह आनी पाया उन्होंने एक वो भेजा संदेश फैलिसिटेशन संदेश ना शुब कामना संदे और मजे की बात यह है उसके तीन दिन के बाद उसी जग में एक बहुत-बहुत क्रिमिनल आदमी है गांधी जी को जो खुले आम गाली बगता है वो नाम है केवी सीतरमयया उसका भाशन हुआ उसी मन से जहां इनका मैसेज पढ़ा गया था गांधी दा बीगेस क्रिमिनल ए वद करने के लिए अवतार लेकर आते हैं ऐसे ही गोट से किर्शन जी का रूपधारण करके गांधी को कवद करने आए आप जानते हैं आरेसस वाले गांधी जी के हत्या को वद कहते हैं भी हिंदु महा सबवाला थो शर्याम कहते हैं हिंदु महा सब बात के भाट कहते है आप जना सोचिये परधान मंथरी का केंडिडेट निए रस्स का बड़ा लीडर बीजेब का बड़ा लीडर गुजरााट का चीफ टीनिश्टर जहां जहां कह रहा है कि आप जैसे संगर्टों की जुरूत है वो कह रहे हैं कि यह गांधी का वद जो है और वो श्री किर्शन की तरह से अवतार लेकर आए उसने दो किताबे लिखी है तो बीगेस्ट किरिमिनल ऑफ दी वर्ल्ड और इस तरह की दो किताबे अभी आपने शुरुआत में का था कि लोगतंत्री ढंग से फासिवादे सता में आया है तो तो टोटली हिंदोस्तानी क्रेक्टर को देखना होगा स्टेट के क्रेक्टर को तो किस तरह परवाशित करोगे फिर आप नई देखिए क्या हुआ है यह आपका बहुत इंपोर्टेट सवाल है बात यह है कि य अग्रेस ने जो न्यू लिबरल पॉलिसी अपनाई और नर्सीमर राव और राजीव गांदी वगरा ने उन्होंने एक फासिवाद का अर्थ वेवस्ता में फासिवाद का महल बना दिया था एक बदकिस्मती से जो हमारा समाज है भारतिय समाज चाहे मुसलमाने हिंदू है इसमें जो हमारा भारतिय एक परिवारिक दर्शन रहना वो अपने आप में बहुत फासिवादी है हमारा जो परिवारिक जो फजास्फी है हमारे बच्चे शादी कौन करें किसे करेंगे कौन से करेंगे कौन सा कपड़ा पहनेंगे आज घर में खाना कौन सा बनेगा तुम पिता जी माता जी चाचा ताउ मामा ढूनते हैं जैसे वो अपने लिए ढून रहे हो है ना तो वो जो है वो होता है फासिवादी रुजान हमारी यहां है अर्थ विवस्ता में उसको पूरा लागू करा दिया अर्थवस्ता में फासिवाद आपने करा दिया, सेंट्रलाइजेशन, इसमें RSS जैसी चीजों को उभरने में टाइम लगना ही नहीं था, यही मुस्लिम समाज के साथ हुआ है, यहां पर भी कठरबंती एकदम बाहरा आ गए, वो जो एक महुल तैयार हुआ ना, आप जो जो मौडल है, आर्थिक समाजिक मौडल, इसकी कितनी क्लम्मी उमर लग रही है आपको, नहीं, असा में देखिए, इसकी कोई उमर नहीं है, यह सबसे बेवकुफ शासागवरगा है, हिंद, सारी दुनिया में जो शासागवरगा हैं, फासिवादी हैं, उसमें सबसे बेवकू जो फैक्टर करते हैं, उसकी बहुत सीमा हैं भाई, मतलब इस देश में सारे मुसल्मान खतम हो जाएं, एक मिनट केरे में मालूम, मुसल्मान खतम हो जाएं, तो हिंदों की सारी प्रॉब्लम सौल हो गई, मैं खुले आम बोलता हूँ, पाकिस्तान के रूलिंग साथ साथ क हिंदुस्तान के हिंदुतवादी रूलर्स को, कि मुझे हिंदुतवादी रास्त्र मंजूर है, तुम्हें काम कर दो, सारे हिंदुों को जॉब एशियोर कर दो, उनको हेल्थ सर्विस एशियोर कर दो, उनको मिनीमम डेट पर घर का समान उपलव करा दो, मुसल्मानों को मत मैं यही कहता हूं कि सारे मुसल्मानों को जॉब दे दो उनको सब को चिठी दो यह कल आकर यहां कर ला कि वों कर दें वो कर दें अखर में पूछ जाता हूं आपने एक जगा कहा था कि मुझे पूफैसर मत कहना उन्याज कई आपकॉन में बहुत खराब है बहुत खराब एसल में कि और हिटलर के राज पर बहुत शांदार किताब है जो यह यूरस्टी ने चापी है, हिटलर's professor's, वो हम सब लोगों ने पढ़नी चाहिए. यानि आप यह समझ लीजे कि जर्मनी के इंटलेक्ट्वल ने जो किया था और जो आज हिंदुस्तान का काफी बड़ा इंटलेक्ट नहीं, मैं यह कहना चाहता हूँ, मैं आखरी बात जो करूँगा दर्णा साब का एक मिनट बढ़ाँगा, अभी इन्होंने मदरसों को कर दिया, उसके बाद नेशनल एंथम गाना है, उसके बाद जो सौतिता संग्राम के जो हिस्सेदार है, उनके बारे में बात करना है, मैंने मदरसों से कहा है कि अगले साल तुमने इसको बाकाइदा मनाना चाहिए, और तुमने ये बताना चाहिए कि RSS ने कैसे घड़दारी की थी, कैसे सुबाद चंदर बोज जी के खिलाब ये किया था, ये और वापिस ले लेंगे, सचाई को लेकर वो सूरज को ढखना चाह रहे हैं, वो सूरज को छुपाना चाह रहे हैं, और आपको आड़ बना रहे हैं ताके आप जल जाएं आपको उस पर रख रहे हैं धार पर रख रहे हैं आप सचाई लेकर निकलिए और आप ऐसा मत सोचिए कि आप चुप रहेंगे तो दूसरे लोग नहीं आएंगे कभी भी जल्म लोगों ने बरदाश ने किया माक्स वाद माक्स ना होता एंजल्स ना होता लेनी ना होते तो क्या दुनिया लड़ती नहीं मैं इसको मानता नहीं हूं दूसरे लोग आएंगे लडने के लिए लेकिन सिर्फ हमको जवाब देना है कि कल हमारे बच्चे अगली जनेरेशन आएंगी तो वो क्या कहेंगी वो तुमसे पूछेंगी तुमने क्या किया था तो तुम भगासीं के तौर पर जाना चाहोगे जुल्म के खिलाब लडने वाले जाना चाहोगे तुम दरूना चार्य बनोगे या तुम एक लबब बनोगे 24 हमारी है दरूना चार् कि तौर पर जाना जाओगे यह एक लब जैसे बेहतरी स्टुडेंट के तौर जाना जाना चाओगे जो प्रोफेसर्स हैं यह दरोना चारे बनना चाहते हैं जो सबसे काबिल है उनके अंगुठे कटवाना चाहते हैं और ब्रेक्ट का गीफ है सभी अफसर उनके वाइस चांस कि वाइस लिए उनके वात टारे जब लो प्रोफे जेसी और जागे यहाना चाहते हैं जागे में गब जाना चाहते हैं यहाँ मेंगुठे का जा रागे जो ब्रेक्ट का अंगुठे में दो रागे टारे